जय श्री राम, कैसे हो आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे। आप सभी को स्वागत है SSC FANTASY चैनल में। आज हम लोग बात करने वाले हैं kolkata knight riders vs rajasthan royals के बीच में खेले जाने वाला आईपीएल का 31st t20 match के बारे में। अगर टाइमिंग की बात किया जाए भाई, ये जो मैच आपको 7:30 बजे रात को खेला जाएंगे। अभी भी ये मैच स्टार्ट होने में काफ़ी टाइम बचे, तो इस वीडियो में मैं कोई कसर नहीं छोड़ूंगा भाई। यहाँ पर आपको इस वीडियो में मैं 20 जीएल टीम बना रहा हूँ। 2 दिन से मैं वीडियो नहीं दिया भाई, तो इसके लिए मैं सॉरी कहना चाहूँगा। आपको कंटिन्यू वीडियो आपसे आने वाले हैं भाई। तो यहाँ पर घर का काम था, पर्सनली आप सोच सकते हो भाई, तो यहाँ पर मैं इसलिए वीडियो नहीं दे पाया, लेकिन आज से आपको मैं 20 जीएल टीम जरूर प्रोवाइड करूँगा। तो भाई मैं सोच रहा हूँ कि 20 जीएल टीम आपको 100% हेल्पफुल हो रहा है भाई, इसके लिए मैं कड़ी मेहनत भी मैं कर रहा हूँ। और यहाँ पर आगे चल के आपको बेस्ट ऑफर्स मैं टेलीग्राम पे लाने वाला हूँ, तो टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर लेना भाई। लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन के साथ कमेंट सेक्शन में भी पिन कर चुका हूँ, तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और इस वीडियो में आपको मैं क्या-क्या इन्फॉर्मेशन कवर करने वाला हूँ, तो भाई पिच रिपोर्ट सब लोग बताते हैं, मैं भी बताऊँगा। दोनों टीम की फॉर्म क्या है, हेड टू हेड इन दोनों टीम के बीच में कितने बार खेलेंगे, पॉइंट्स टेबल पे कितने पोजीशन पे, ये भी जानकारी आपको मैं बताऊंगा भाई। और उसके बाद यहाँ पर दोनों टीम की प्लेयर्स की क्या स्टैट्स रहने वाले हैं, लीड रन स्कोरर कौन है, लीड विकेट टेकर कौन है, स्ट्राइक रेट कौन सा प्लेयर का अच्छा है और इकोनॉमी वाइज बॉलर कौन है भाई। इस सारे प्लेयर्स को यहाँ पर मैं लाइव पिक करके बताऊंगा, तो इसलिए मैं बता रहा हूँ भाई अब वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, आपको 100% हेल्पफुल होने वाले हैं। तो पहला हम यहाँ पर जानते हैं भाई दोनों टीम की फॉर्म क्या है, एक बार वो जान लीजिएगा। तो केकेआर की बात करें भाई यहाँ पर, तो kolkata knight riders last 5 match में यहाँ पर 4 मैच जीते हैं भाई, एक ही मैच हारे हैं। और यहाँ पर भाई मैं राजस्थान की भी बात करूँ तो यहाँ पर राजस्थान भी 4 मैच जीते हैं भाई, एक मैच हारे। दोनों टीम की जो रिसेंट फॉर्म है काफ़ी कमाल का है भाई, और ये मैच आपको देखने लायक रहने वाले हैं। तो kolkata knight riders की अगर मैं बात करूँ, जो लास्ट मैच खेले थे भाई काफ़ी आसान से 8 विकेट से जीते थे भाई लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ। और वही अगर मैं बात करूं राजस्थान रॉयल्स की, तो राजस्थान रॉयल्स भी लास्ट मैच काफ़ी अच्छे विन करके आ रहे हैं भाई यहाँ पर। और लास्ट मैच यहाँ पर ये जो टीम खेली है कौन से टीम से जीते ये जानना आपके लिए भी कंफर्म ज़रूरत है भाई यहाँ पर। तो लास्ट मैच राजस्थान रॉयल्स पीबीकेएस मतलब पंजाब किंग्स के खिलाफ लास्ट मैच जीत के आ रहे हैं भाई। और जो वो जो मैच था भाई कमाल का मैच है, 3 विकेट से लास्ट बॉल तक वो मैच गया था भाई, और राजस्थान रॉयल्स से मैच आसान से जीत गए थे भाई यहाँ पर। तो ये तो मैंने आपको मैंने बता दिया, लेकिन अब मैं बताऊंगा भाई यहाँ पर इन दोनों टीम में कौन-कौन सा प्लेयर अभी आपको सही रहने वाले हैं और वो प्लेयर को क्यों लेना चाहिए भाई, ये जानकारी। तो विकेट कीपिंग में आपको मैं कहना चाहूँगा भाई संजू सैमसन खतरनाक फॉर्म में, जॉस बटलर लास्ट मैच नहीं खेले थे भाई, लेकिन ये मैच अगर खेलते हैं तो इनको मैं टीम पे रखूँगा। फिलिप सॉल्ट है, उसका मतलब आपको कोई भी विकेट कीपर को लेने की कोई ज़रूरत नहीं। तो पहला बात है भाई यहाँ पर Buttler, Samson, Philip Salt, Sanju Samson, Buttler, Philip Salt, ये तीनों विकेट कीपर मेरे टीम पे रहेंगे। और बैटिंग सेक्शन पे अगर मैं बात करूँ, श्रेयस अय्यर है भाई यहाँ पर, यशस्वी जायसवाल लास्ट मैच कमाल की परफॉर्मेंस दी है, रिंकू सिंह अभी तक इनका जलवा उस टाइप की नहीं आया भाई, Rovman Powell finishing touch देंगे। सिमरन हिटमैन इस टीम के फिनिशिंग रोल के लिए भरपूर सुपर है भाई। वेंकटेश अय्यर भी यहाँ पर आ रहे हैं और उसके बाद ध्रुव जुरेल है भाई यहाँ पर, इनको आप टीम पे ले सकते हो। और उसके बाद अगर देखा जाए तो यहाँ पर आपको कौन सा प्लेयर आपको नजर आ रहे हैं, तो यहाँ पर आपको मैं दो बैट्समैन अय्यर और इसके साथ साथ यशस्वी जायसवाल फिलहाल के लिए फिलहाल के लिए मेरी टीम पे है। लेकिन ऑलराउंडर सेक्शन पे आपको रसल नारायण, रियान पराग और रविचंद्रन अश्विन लास्ट मैच नहीं खेले हैं भाई। और उसके बाद अमन रमनदीप सिंह है भाई यहाँ पर, ये भी प्लेयर आपको काफ़ी अच्छा है। लेकिन आपको मैं तीन ऑलराउंडर्स तो जरूर बता सकता हूँ, रसल नारायण और रियान पराग तीनों बेहतरीन फॉर्म में है भाई, ये तीनों को मैंने टीम पे ले लिया। लेकिन गेंदबाजी में आपको Trent Boult, Yuzvendra Chahal, Mitchell Starc last match में अच्छी गेंदबाजी किए थे। वरुण चक्रवर्ती, नांद नांद्री बर्गर है भाई यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको ये प्लेयर अभी भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है भाई नांद्री बर्गर। तो ये प्लेयर आपको क्या परफॉर्मेंस दे सकते हैं आपको पता है भाई। वरुण चक्रवर्ती लास्ट मैच में अच्छे परफॉर्मेंस दिए। आवेश खान है भाई, केशव महाराज यहाँ पर आपको राजस्थान रॉयल्स के लिए एक की रोल पे रहने वाले और हर्षित राणा आपको डेथ ओवर्स पे भी अच्छी बॉलिंग करके देने वाले हैं भाई, चार ओवर जरूर करेंगे। उसके बाद वरुण अरोरा, तनुष कोटियान यहाँ पर राजस्थान रॉयल्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है भाई यहाँ पर। उसके बाद अगर देखा जाए तो यहाँ पर आपको गेंदबाजी में काफ़ी प्लेयर्स हैं, लेकिन ट्रेंट बोल्ट, युजवेंद्र चहल और इसके साथ साथ भाई यहाँ पर आपको मैं प्रेफर करूँगा कौन सा प्लेयर, तो यहाँ पर आपको मैं प्रेफर करूँगा भाई मिचेल स्टार्क को। तो यहाँ पर ये पहले तीन गेंदबाज को मैं टीम पे ले लेता हूँ। और यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए अगर मैं बात करता हूँ तो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए आपको काफ़ी प्लेयर्स मिल जाएंगे भाई। लेकिन आपको मैं इस मैच के लिए बटलर को कैप्टन बनाना चाहूँगा भाई, ये प्लेयर आपको कमाल की परफॉर्मेंस देने वाले हैं। और वाइस कैप्टन के मामले में अगर मैं बात करूं भाई तो यहाँ पर आपको सुनील नारायण को ले लीजिएगा। सुनील नारायण आपको ओपनिंग पे आते हैं भाई बैटिंग के लिए, और उसके बाद ये बॉलिंग आपको चार ओवर गेंदबाजी करेंगे, इनका इकोनॉमी काफ़ी अच्छा जाता है भाई। तो यहाँ पर आपको ये दोनों प्लेयर्स को आप कैप्टन वाइस कैप्टन पे टीम पे ले लीजिए और ये मैच आपको देखने लायक भी होगा भाई। तो यहाँ पर आपको कैप्टन के लिए अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर जॉस द बॉस को मैंने कैप्टन बना के और यहाँ पर सुनील नारायण को मैंने वाइस कैप्टन पे लेके इस जो ये जो टीम है भाई आप देख सकते हो एक बार अच्छे से आपको क्लियरली नजर आ रहे हैं। तीन wicket keeper Sanju Samson, Jos Buttler, Philip Salt, दो और बैट्समैन श्रेयस अय्यर, यशस्वी जायसवाल, तीन ऑलराउंडर्स है भाई एंड्रू रसल, सुनील नारायण, रियान पराग है और यहाँ पर आपको तीन गेंदबाज ट्रेंट बोल्ट, युजवेंद्र चहल और मिचेल स्टार्क है। तो कैप्टन वाइस कैप्टन पे भी अगर देखा जाए भाई यहाँ पर आपको ये दो प्लेयर क्लियरली नजर आ रहे हैं। ये दोनों प्लेयर्स को यहाँ पर मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन पे लेके इस टीम को मैं फिनिश करूँगा भाई मेरे पहला जीएल टीम पे। और अभी आपको मैं दूसरा जीएल टीम बना के दिखाऊंगा भाई, लेकिन इससे पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और जानना इंपॉर्टेंट है भाई, क्योंकि आप लोग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अगर नहीं जानोगे तो आपको टीम बनाने में क्या दिक्कत होने वाला आप सभी को पता है भाई। और यहाँ पर अभी आपको मैं बताऊंगा इन दोनों टीम के बीच में हेड टू हेड में लास्ट दस मैचेस की। तो लास्ट दस मैचेस में अगर मैं बात करता हूँ भाई, कोलकाता ने छः बार जीते हैं और यहाँ पर राजस्थान रॉयल्स चार बार जीते हैं भाई। तो हेड टू हेड रिकॉर्ड्स भी काफ़ी अच्छे हैं भाई यहाँ पर। तो लास्ट टाइम जब ये दोनों टीम आमना सामना हुआ था भाई यहाँ पर दो हज़ार तेईस में 56 T twenty I P L match था भाई, और वो मैच राजस्थान रॉयल्स ने चार विकेट से जीते थे भाई यहाँ पर। तो ये तो आपको पता चल गया, लेकिन अब जो चलते हैं भाई यहाँ पर दूसरा जीएल टीम पे। और दूसरा जीएल टीम पे अगर मैं बात करूँ तो कौन कौन सा प्लेयर आपको लेना चाहिए ये जानकारी अभी आपको मैं बताऊंगा। और यहाँ पर ये टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग भी बनाने वाला हूँ।
तो यहाँ पर जो पहला प्लेयर मैं पिक करने जा रहा हूँ भाई यहाँ पर आपको, तो पहला प्लेयर आपको संजू सैमसन यहाँ पर मेरे टीम पे रहेंगे भाई, और फिलिप सॉल्ट यहाँ पर मैं जॉस बटलर को ड्रॉप कर दिया। और बैटिंग सेक्शन पे अगर मैं बात करूँ तो श्रेयस अय्यर मेरे टीम पे जरूर रहेंगे भाई, ये प्लेयर आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। और यहाँ पर मैं रिंकू सिंह को यहाँ पर लेना चाहूँगा भाई, यशस्वी जायसवाल और हेटमायर, ये चार बल्लेबाज मेरे टीम पे रहेंगे। ऑलराउंडर्स में यहाँ पर मैं रियान पराग और यहाँ पर सुनील नारायण को ले रहा हूँ, रसल को मैं ड्रॉप कर रहा हूँ भाई यहाँ पर। लेकिन गेंदबाजी के मामले में अगर देखा जाए तो यहाँ पर आपको ये जो पहला तीन गेंदबाज है भाई, ये तीनों गेंदबाज को आप यहाँ पर कंफर्म करके रख लीजिएगा। तो इस मैच के लिए अगर मैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए मैं बात करूँ भाई यहाँ पर, तो कैप्टन वाइस कैप्टन पर आपको काफ़ी प्लेयर्स मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ पर मैं रियान पराग को कैप्टन बनाना चाहूँगा भाई। और वाइस कैप्टन डिपार्टमेंट में अगर मैं बात करूँ इस मैच के लिए, तो यहाँ पर इस मैच के लिए आपको संजू सैमसन यहाँ पर कैप्टन के लिए सही रहेगा। तो आपको यहाँ पर दो विकेट कीपर, चार बल्लेबाज, दो ऑलराउंडर, तीन गेंदबाज है भाई। संजू सैमसन, रियान पराग को मैं कैप्टन वाइस कैप्टन पे लेने वाला हूँ। तो यहाँ पर संजू सैमसन और इसके साथ साथ आपको रियान पराग, ये दोनों प्लेयर्स को मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन पे लेके इस टीम को मैं फिनिश करूँगा भाई दूसरा जीएल टीम पे। तो दो जीएल टीम हमारा बन गया भाई यहाँ पर। अभी आपको मैं तीसरा जीएल टीम बना के दिखाऊंगा, लेकिन तीसरा जीएल टीम देखने से पहले भाई एक बार हम जान लेते हैं पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है। और पिच रिपोर्ट एक बार अगर अच्छे से देख लोगे भाई तो आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और मेरे भी डाउट क्लियर हो जाएंगे भाई, क्योंकि पिच रिपोर्ट यहाँ पर आपको अगर अच्छे से पता चल गया भाई तो यहाँ पर आपको एक अच्छा स्कोर यहाँ पर आपको पता चल जाएगा कितने रन तक बन सकते हैं। और यहाँ पर पिच बैटिंग के लिए फेवरेबल है, पेस बॉलर्स को अच्छा मदद मिलते हैं भाई। और एवरेज जो स्कोर है इस ग्राउंड पे 175 रन दिखाए जा रहे हैं भाई, लेकिन यहाँ पर आपको मैं एवरेज स्कोर 180 से लेके 200 के बीच में मैं देने वाला हूँ भाई, इतना स्कोर जरूर बनने वाला है। उसके बाद वेन्यू की बात किया जाए तो ईडन गार्डन्स कोलकाता के लिए कोलकाता में होंगे भाई, और KKR के लिए ये होम ग्राउंड रहने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको मैं एक चीज़ और बताऊँगा, पेस बॉलर स्पिन बॉलर्स को कितने सपोर्ट मिल रहे हैं। तो पेस बॉलर्स का अगर एक देखा जाए तो यहाँ पर लास्ट दस मैच में यहाँ पर ये पैंसठ विकेट ले चुके हैं भाई। और स्पिन बॉलर्स की अगर मैं बात करूँ पचपन विकेट है। तो यहाँ पर वेरिएशन की अगर मैं बात करूँ दस विकेट की वेरिएशन है भाई। तो यहाँ पर आपको फेस बॉलर स्पिन बॉलर्स को लगभग अच्छे सपोर्ट मिल रहे हैं। तो स्पिन बॉलर्स में भी आपको कौन सा प्लेयर है भाई, काफ़ी स्पिनर है, सुनील नारायण है भाई, वरुण चक्रवर्ती, काफ़ी स्पिनर युजवेंद्र चाहल है। तो स्पिन बॉलर्स को अच्छे सपोर्ट मिल रहे हैं, ये तो आपको पता चल गया। लेकिन यहाँ पर आपको मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा, पहला बैटिंग और दूसरा बैटिंग करने वाली टीम कितने परसेंट जीतने की चांस है भाई वो तो बताऊँगा, लेकिन इससे पहले भाई यहाँ पर आपको मैं जीएल टीम बना के दिखाऊंगा भाई। और तीसरा जीएल टीम मेरा धांसू टीम बनने वाले हैं भाई। तो तीसरा जीएल टीम पे आपको मैं प्रेफर करूंगा कौन कौन सा प्लेयर रहने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको मैं फिलिप सॉल्ट मेरे टीम पे रहेंगे भाई। और उसका बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको लेना चाहिए भाई संजू सैमसन। तो यहाँ पर आपको बटलर को इस बार मैं फिर से ड्रॉप कर रहा हूँ भाई। लेकिन बैटिंग सेक्शन पे अगर मैं बात करूँ तो बैटिंग सेक्शन पे अय्यर, रिंकू सिंह और इसके साथ साथ जायसवाल, ये तीनों बल्लेबाज मेरे टीम पे रहेंगे। नारायण, रसल और यहाँ पर आपको रमनदीप सिंह यहाँ पर नजर आ रहे हैं, अश्विन को मैं ड्रॉप कर रहा हूँ भाई। लेकिन गेंदबाजी सेक्शन पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको ट्रेंट बोल्ट, मिचेल स्टार्क और इसके साथ साथ वरुण चक्रवर्ती, चाहल को मैं ड्रॉप करना बिल्कुल भी सही नहीं रहेगा। तो रमनदीप सिंह को लेके मैं यहाँ पर युजवेंद्र चहल को मैं यहाँ पर कंफर्म कर लेता हूँ। तो इस टीम पे मैं कैप्टन वाइस कैप्टन पे कौन कौन सा प्लेयर को मैं प्रेफर करूँगा, तो अब टीम एक बार अच्छे से देखिएगा। दो विकेट कीपर, तीन बल्लेबाज, दो ऑलराउंडर, चार गेंदबाज है भाई यहाँ पर। तो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए अगर मैं बात करूँ इस मैच के लिए तो यहाँ पर आपको रिंकू सिंह यहाँ पर कैप्टन के लिए हंड्रेड परसेंट फिट बन रहे हैं भाई। और वाइस कैप्टन के मामले में अगर मैं देखा जाए भाई यहाँ पर, तो वाइस कैप्टन पे आपको कौन सा प्लेयर सही रहने वाले हैं और वाइस कैप्टन पे कौन सा प्लेयर को टीम में लेंगे तो टीम स्ट्रांग बनेगा। तो यहाँ पर मैं मिचेल स्टार्क को बना रहा हूँ, रिस्की पिक ले रहा हूँ भाई, लेकिन ये प्लेयर आपको हंड्रेड परसेंट कमाल की परफॉर्मेंस दे के लेके देने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको रिंकू सिंह और यहाँ पर आपको कौन सा प्लेयर भाई मिचेल स्टार्क, तो ये दोनों प्लेयर को यहाँ पर मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन पे टीम पे ले लिया। और ये जो टीम आप देख सकते हो, दो विकेट कीपर, तीन बल्लेबाज, दो ऑलराउंडर, चार गेंदबाज, और ये जो टीम है भाई इस टीम को मैं फिनिश कर लिया तीसरा जीएल टीम पे। तो हमारा तीन जीएल टीम बन गया भाई यहाँ पर। और अभी आपको मैं बताऊंगा चौथा जीएल टीम, और चौथा जीएल टीम पे आपको कौन कौन सा प्लेयर सही रहने वाले हैं, ये भी जानकारी अभी आपको मैं बता देता हूँ। तो चौथा जीएल टीम तो आप तो देख लेंगे भाई, लेकिन आपको मैं कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने वाला था, वो तो आपको देखना ही पड़ेगा। तो वो क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई, और यहाँ पर आपको पहला बैटिंग करने वाली टीम और दूसरा बैटिंग करने वाली टीम में क्या प्रेफरेंस रहेगा और टॉस क्यों इतना क्रूशियल है, ये जान लीजिएगा। तो पहले आपको मैं बताऊंगा भाई यहाँ पर, क्योंकि काफ़ी लोग बैटिंग बुकी जो भी खेलते हो, तो छः ओवर तक अगर स्कोर की बात करें इक्यावन और यहाँ पर पचपन के बीच में चलने वाले हैं भाई। तो पहला बैटिंग करने वाली टीम इक्यावन रन, दूसरा बैटिंग करने वाली टीम पचपन रन। और उसके बाद दस ओवर्स पे अगर मैं बात करता हूँ भाई, दस ओवर्स में आपको उनासी रन है भाई, और यहाँ पर आपको कितना छियासी रन है। तो यहाँ पर सेकंड बैटिंग करने वाली टीम, दोनों टीम यहाँ पर अच्छा जा रहा है। और यहाँ पर पंद्रह ओवर पे अगर मैं बात करें तो एक सौ अट्ठाईस है भाई यहाँ पर और एक सौ छब्बीस है। तो यहाँ पर आपको पहला बैटिंग करने वाली टीम यहाँ पर पहला पंद्रह ओवर तक अच्छा रन बना सकते हैं। और बीस ओवर तक यहाँ पर अगर देखा जाए तो लास्ट फाइनल स्कोर आपको एक सौ छियासी रन तक रहेंगे और यहाँ पर आपको एक सौ नब्बे पर रहने वाला है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो यहाँ पर आपको सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ही अच्छा स्कोर बना रहे हैं। तो जो भी टीम टॉस जीतेगा भाई पहला यहाँ पर गेंदबाजी करने का निर्णय लेने वाले हैं। तो यहाँ पर चेजिंग आसान से हो सकता है भाई, इतना भी आसान नहीं होगा लेकिन चेज हो सकता है। तो इस मैच के लिए अगर मैं बात करूँ विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट पे आपको कौन कौन सा प्लेयर सही रहेगा, तो आपको मैं बताना चाहूँगा भाई Jos Buttler, Sanju Samson, Philip Salt ये तीनों तो रहेंगे, और रिंकू सिंह, जायसवाल और इसके साथ साथ भाई मैं वेंकटेश अय्यर को टीम पे लेने वाला हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन पे भाई नारायण रहेंगे और यहाँ पर बाकी प्लेयर्स को मैं ड्रॉप कर रहा हूँ, चाहल, ट्रेंट बोल्ट और यहाँ पर आपको मैं आवेश खान और इसके साथ साथ केशव महाराज को आप टीम पे ले लीजिएगा। तो ये जो टीम आप देख सकते हो भाई काफ़ी बढ़िया टीम हमने बनाया है। लेकिन यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए अगर मैं बात करूँ तो काफ़ी प्लेयर्स आपको नजर आएंगे, लेकिन आपको मैं बेस्ट प्लेयर की अगर मैं बात करूँ इस मैच के लिए तो यहाँ पर सुनील नारायण और इसके साथ साथ मैं युजवेंद्र चाहल को मैं टीम पर लेने वाला हूँ। तो तीन विकेट कीपर, तीन बल्लेबाज, एक ऑलराउंडर, चार गेंदबाज है सुनील नारायण और यहाँ पर युजवेंद्र चहल। तो आपको सुनील नारायण को कैप्टन बना के युजवेंद्र चहल को वाइस कैप्टन पे ले लीजिएगा। और ये जो टीम आप देख सकते हो भाई, यहाँ पर तीन विकेट कीपर, तीन बल्लेबाज, एक ऑलराउंडर, चार गेंदबाज। तो यहाँ पर पांचों गेंदबाज यहाँ पर आपको बीस ओवर करके देने वाले हैं भाई, पाँच इंटू चार ओवर। तो ये जो टीम है, इस टीम को मैं सेव करके रख लेता हूँ और ये मेरा चौथा जीएल टीम था। और अभी आपको मैं पांचवा जीएल टीम तो बना के दिखाऊंगा भाई, लेकिन इससे पहले आपको क्या जानना है इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो भाई वो है इंपॉर्टेंट, आपको मैं पॉइंट्स टेबल बताऊँगा भाई। तो पॉइंट्स टेबल पे दोनों जो टीम है वो कितने पोजीशन पे है, तो यहाँ पर पॉइंट्स टेबल एक बार देखिएगा भाई। यहाँ पर आपको ये जो दोनों टीम है भाई, पहला दूसरा पोजीशन पे राजस्थान रॉयल्स यहाँ पर पहला पोजीशन पे है भाई। यहाँ पर छः में से अगर देखा जाए तो पाँच मैच जीते हैं, एक मैच हारे हैं और ये पहला पोजीशन पे। और KKR की अगर मैं बात करूं, यहाँ पर पाँच में से चार मैच जीते हैं, एक मैच हार के इस सेकंड पोजीशन पे। अगर ये कल जीतते हैं भाई KKR तो पहला पोजीशन पे चला जाएगा। तो ये आपने देख लिया, लेकिन अभी आपको मैं दिखाना चाहूँगा भाई काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें रहेंगे। एक फाइनल टीम आपको किस प्रकार बनाना चाहिए और फाइनल टीम बनाते समय आपको क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान देना चाहिए भाई, ये तो जानना ही पड़ेगा आप लोग। अगर आप वो नहीं जानोगे तो आपको टीम बनाते समय हंड्रेड परसेंट आपको दिक्कतें होंगे भाई। तो यहाँ पर हम लोग तो कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं भाई, सारे के सारे इन्फॉर्मेशन मिल रहा है आपको। लेकिन पाँचवा जीएल टीम में आपको कौन-कौन सा प्लेयर सही रहने वाला है और वो प्लेयर को क्यों टीम पर लेना चाहिए, ये जानकारी अभी आपको मैं बताऊँगा। तो पांचवा जीएल टीम पे अगर मैं बात करूं, संजू सैमसन मेरे टीम पे हंड्रेड परसेंट रहेंगे भाई। और उसके बाद मैं बाकी सभी प्लेयर्स को ड्रॉप कर रहा हूँ, जायसवाल, अय्यर और रिंकू सिंह। और इसके साथ साथ यहाँ पर वेंकटेश अय्यर है भाई, ध्रुव जुरेल, रघुवंशी, अमित रघुवंशी क्या कर रहे हैं भाई, बल्लेबाजी कमाल की बल्लेबाजी कर रहे हैं। तो नारायण रसल यहाँ पर दोनों रहेंगे, रियान पराग को अश्विन को दोनों को ड्रॉप कर रहा हूँ। लेकिन गेंदबाजी में ट्रेंट बोल्ट, मिचेल स्टार्क दुनिया के एक बेहतरीन गेंदबाजों हैं भाई। और इसके साथ साथ वरुण चक्रवर्ती को मैं टीम पर ले रहा हूँ। युजवेंद्र चहल को मैं ड्रॉप कर दिया भाई यहाँ पर। तो ये जो टीम है, इस टीम पे अगर मैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए मैं बात करूँ तो जायसवाल को मैं कैप्टन बनाऊंगा भाई और रघुवंशी को यहाँ पर आप वाइस कैप्टन पे ले लीजिएगा। तो भाई ये रिस्की पिक है, लेकिन रघुवंशी कमाल की परफॉर्मेंस दे रहे हैं भाई। तो अब टीम अच्छे से देखिएगा, एक विकेट कीपर, पाँच बल्लेबाज, दो ऑलराउंडर, तीन गेंदबाज है और कैप्टन वाइस कैप्टन पे अमित रघुवंशी और यशस्वी जायसवाल को मैंने टीम पे ले लिया। और ये जो टीम है भाई, इस टीम को मैं फिनिश करूँगा यहाँ पर पाँचवा जीएल टीम पे। तो भाई यहाँ पर हमारे कितने पाँच जीएल टीम बन गया भाई यहाँ पर। और अभी आपको मैं दिखाऊंगा छठा जीएल टीम। और छठा जीएल टीम पे अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको संजू सैमसन, फिलिप सॉल्ट है भाई, अय्यर और यशस्वी जायसवाल। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको दो ही बैट्समैन को टीम पे लेना चाहिए, रसल है, नारायण, रियान पराग। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर कोई भी प्लेयर नहीं है भाई, ट्रेंट बोल्ट मेरे टीम पे रहेंगे, युजवेंद्र चहल, मिचेल स्टार्क। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको कौन सा प्लेयर है, केशव महाराज, हर्षित राणा और यहाँ पर आपको वरुण अरोरा, कुलदीप सेन काफ़ी प्लेयर्स हैं, लेकिन आपको यहाँ पर मैं प्रेफर करूँगा आवेश खान, आपको डेथ ओवर्स पे अच्छे बॉलिंग करके दे सकते हैं। तो इस मैच के लिए अगर मैं कैप्टन वाइस कैप्टन पे बात करूँ, सुनील नारायण और रसल दोनों KKR के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है भाई। काफ़ी रिस्की पिक है, लेकिन ये टीम आपको काफ़ी अच्छा जाएगा।
दो विकेट कीपर, दो बल्लेबाज, तीन ऑलराउंडर, चार गेंदबाज है और कैप्टन वाइस कैप्टन पे भी आपको मैं दो बेहतरीन प्लेयर को टीम पे लेके दे दिया भाई। तो एक बार अच्छे से टीम को देखिएगा भाई, और देखते देखते हमने पूरे छः जीएल टीम काफ़ी अच्छे टीम्स मैंने बनाया भाई। यहाँ पर काफ़ी हंड्रेड परसेंट हेल्पफुल यूज हो रहा है सभी को यहाँ पर, और टीम भी अच्छे जा रहे हैं। तो ये जो टीम है भाई, इस टीम को आप ज़रूर सेव करके रख लीजिएगा। यहाँ पर मैंने तो सेव करके रख लिया भाई, यहाँ पर आप भी सेव करके रख लीजिएगा। और अभी आपको मैं दिखाऊंगा सेवेंथ जीएल टीम, और सेवेंथ जीएल टीम पे आपको कौन कौन सा प्लेयर सही रहने वाले हैं ये भी जानकारी आपको मैं देने वाला हूँ भाई। तो यहाँ पर सेवेंथ जीएल टीम पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट में संजू सैमसन है भाई यहाँ पर, तो इनको मैं टीम पे तो रखूँगा ज़रूर, क्योंकि ये प्लेयर क्या परफॉर्मेंस दे रहे हैं भाई यहाँ पर इस सीजन आईपीएल में। तो संजू सैमसन और इसके साथ साथ फिलिप सॉल्ट दो प्लेयर है। बैटिंग सेक्शन पे अगर मैं बात करूँ श्रेयस अय्यर, और उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको वेंकटेश अय्यर और अमित रघुवंशी, ये तीन बल्लेबाज मेरे टीम पे रहेंगे। रसल नारायण और इसके साथ साथ रियान पराग, ये तीन ऑलराउंडर्स है भाई मेरे टीम पे। और गेंदबाजी सेक्शन पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको मिचेल स्टार्क और सॉरी यहाँ पर आपको मिचेल स्टार्क को लीजिएगा, और केशव महाराज को मैं टीम पे लेने वाला हूँ भाई। और यहाँ पर आपको एक नया प्लेयर है तनुष कोटियान, काफ़ी अच्छे बॉलर है भाई, इनको मैंने टीम पे ले लिया। तो यहाँ पर आपको मैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए अगर मैं बात करूँ तो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए आपको ये दो player Andre Russell, Mitchell Starc है भाई, दो विकेट कीपर, तीन बल्लेबाज, तीन ऑलराउंडर, तीन गेंदबाज है और कैप्टन वाइस कैप्टन पे भी आपको मैं काफ़ी बढ़िया प्लेयर्स को मैंने टीम पे लेके दे दिया। तो अमित रघुवंशी और इसके साथ साथ भाई यहाँ पर आपको मिचेल स्टार्क, तो यहाँ पर आप इनको ले लीजिएगा। तो यहाँ पर रसल सॉरी रसल और मिचेल स्टार्क को मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन पे लेके इस टीम को मैं फिनिश कर रहा हूँ भाई सेवेंथ जीएल टीम पे। तो सात जीएल टीम हमारा बन गया भाई यहाँ पर। और अभी आपको मैं दिखाऊंगा एट्थ जीएल टीम। तो फिलिप सॉल्ट मेरे टीम पे हंड्रेड परसेंट फिट बन रहे हैं भाई, तो यहाँ पर फिलिप सॉल्ट को मैंने टीम पे ले लिया। और बैटिंग सेक्शन पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको बैटिंग सेक्शन पे श्रेयस अय्यर रहेंगे भाई, इनको मैंने टीम पे ले लिया। और उसका बाद कौन सा प्लेयर है भाई, तो यहाँ पर वेंकटेश अय्यर, इनको मैं टीम पे ले रहा हूँ। और यहाँ पर लास्ट पे आपको अमित रघुवंशी वन डाउन पे खेल रहे हैं भाई, कमाल की परफॉर्मेंस दे रहे हैं। और यहाँ पर आपको ऑलराउंडर्स पे रसल नारायण और रियान पराग, और इसके साथ साथ भाई यहाँ पर आपको टीम पे लेना चाहिए रमनदीप सिंह को। रमनदीप सिंह आपको फिनिशिंग रोल के लिए ज़रूर इंपॉर्टेंट रहेगा भाई। तो गेंदबाजी में आपको ट्रेंट बोल्ट है भाई, और यहाँ पर आपको केशव महाराज भी एक काफ़ी बढ़िया पिक है, और तनुष कोटियान को यहाँ पर आप लोग प्रेफर कीजिएगा, ये प्लेयर आपको ज़रूर अच्छे विकेट्स लेके दे सकते हैं। तो इस मैच के लिए अगर मैं बात करूँ कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए तो आपको कौन सा प्लेयर सही रहने वाला है, तो कैप्टन के लिए अगर मैं बात करूं तो वेंकटेश अय्यर को मैं यहाँ पर कैप्टन बनाऊंगा भाई। और वाइस कैप्टन डिपार्टमेंट में यहाँ पर आपको रसल को लीजिएगा, नहीं तो आप रियान पराग को भी आप टीम पे ले सकते हो। केशव महाराज भी एक काफ़ी बढ़िया पिक है। तो ये जो टीम आप देख सकते हो भाई, आपको एक विकेट कीपर, तीन बल्लेबाज, चार ऑलराउंडर, तीन गेंदबाज है। तो यहाँ पर आपको कैप्टन पे सॉरी रसल है भाई यहाँ पर, तो रसल को मैं टीम पे ले रहा हूँ भाई। और उसके बाद आपको मैं प्रेफर करूँगा वेंकटेश अय्यर को। तो यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पे भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर्स मिल गए, एक विकेट कीपर, तीन बल्लेबाज, चार ऑलराउंडर, तीन गेंदबाज है। और ये जो टीम है भाई, इस टीम को मैं फिनिश कर रहा हूँ एट्थ जीएल टीम पे।
तो आठ जीएल टीम तो बन गया भाई यहाँ पर, और अभी कितने बारह जीएल टीम और बनाना है भाई यहाँ पर। तो आपको मैं बेहतरीन टीम तो दे रहा हूँ भाई, लेकिन आप लोग वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हो। अगर आप वीडियो को लाइक नहीं करोगे तो कितना बुरा लगता है आप सभी को पता है। तो यहाँ पर आपको फिलहाल के लिए विकेट कीपिंग पे फिलिप सॉल्ट है नाइन्थ जीएल टीम पे, एस एस पी जायसवाल है भाई यहाँ पर आपको ये टीम को लीजिएगा, और श्रेयस अय्यर और वेंकटेश अय्यर और अमित रघुवंशी, ये चार बैट्समैन मेरे टीम पे रहेंगे। और रसल नारायण और रियान पराग, ये तीन ऑलराउंडर हंड्रेड परसेंट फिट है भाई यहाँ पर। लेकिन आपको गेंदबाजी सेक्शन पे ट्रेंट बोल्ट और यहाँ पर मिचेल स्टार्क और केशव महाराज, ये जो प्लेयर्स है भाई, ये प्लेयर आपको हंड्रेड परसेंट फिट रहेंगे। तो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको एस एस पी जायसवाल और फिलिप सॉल्ट, क्योंकि फिलिप सॉल्ट ओपनिंग पे आते हैं तो ये प्लेयर आपको क्या परफॉर्मेंस दे सकते हैं भाई आप सभी को पता है। <coughs> और यहाँ पर आपको एक विकेट कीपर, चार बल्लेबाज, तीन ऑलराउंडर, तीन गेंदबाज है। और कैप्टन वाइस कैप्टन पे भी यहाँ पर आपको यशस्वी जायसवाल और फिलिप सॉल्ट को मैंने टीम पे लेके इस टीम को मैं फिनिश कर रहा हूँ भाई नाइन्थ जीएल टीम पे। तो नौ जीएल टीम हमारा बन गया भाई यहाँ पर। तो नौ जीएल टीम तो बन गया, लेकिन अभी आपको मैं टेंथ जीएल टीम बना के दिखाऊंगा। और टेंथ जीएल टीम पे आपको कौन कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट है, तो संजू सैमसन, जॉस बटलर, दो विकेट कीपर, जायसवाल है भाई यहाँ पर मेरे टीम पे, और वेंकटेश अय्यर यहाँ पर मेरे टीम पे रहेंगे, और अमित रघुवंशी है। और ऑलराउंडर्स पे आपको ये तीनों ऑलराउंडर सब चीज़ में फिट रहेंगे भाई। लेकिन गेंदबाजी सेक्शन पे अगर मैं बात करूँ, ट्रेंट बोल्ट, मिचेल स्टार्क और वरुण चक्रवर्ती है भाई यहाँ पर। तो आप देख सकते हो यहाँ पर आपको काफ़ी बढ़िया टीम मैंने बना के दे दिया। लेकिन आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पे इस मैच के लिए अगर मैं बात करूँ तो इस मैच के लिए मैं यहाँ पर आपको नारायण आपको ओपनिंग पे आते हैं और रियान पराग फिनिशिंग रोल के लिए अच्छा है भाई। तो ये जो टीम है आप देख सकते हो, दो विकेट कीपर, तीन बल्लेबाज, तीन ऑलराउंडर, तीन गेंदबाज और सुनील नारायण, रियान पराग। तो सुनील नारायण और रियान पराग को मैं कैप्टन वाइस कैप्टन पे ले लेता हूँ भाई, यहाँ पर आपको नजर आ रहे हैं। और ये जो टीम है भाई, इस टीम को मैं फिनिश करूँगा। Last and final GL team तो नहीं है भाई, टेंथ जीएल टीम और बाकी दस जीएल टीम तो मैं बनाऊंगा। लेकिन इससे पहले भाई आप लोग वीडियो को जरूर लाइक करना, क्योंकि अगला अगर आप लोग वीडियो को लाइक करते हो तो काफ़ी बढ़िया टीम और बनता है भाई यहाँ पर। तो अभी आपको मैं प्रेफर करूँगा इलेवेंथ जीएल टीम पे, और इलेवेंथ जीएल टीम पे आपको कौन कौन सा प्लेयर सही रहेगा ये बताऊँगा भाई। तो विकेट कीपिंग पे आपको नो डाउट है भाई फिलिप सॉल्ट एक काफ़ी बढ़िया पिक है। बैटिंग सेक्शन पे आपको यशस्वी जायसवाल यहाँ पर टीम पे रहेंगे और श्रेयस अय्यर भी मेरे टीम पे रहेंगे भाई। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ ध्रुव जुरेल अभी तो जलवा नहीं देखा है, और अमित रघुवंशी है ऑलराउंडर्स पे। और यहाँ पर आपको ये तीनों ऑलराउंडर हर मैच में रहेगा भाई यहाँ पर मेरे टीम पे। मिचेल स्टार्क यहाँ पर मैं टीम पे लेना चाहूँगा भाई। और उसका बाद अगर मैं बात करूँ तो केशव महाराज यहाँ पर आपको तनुष कोटियान को आप यहाँ पर टीम पे रख लीजिएगा। तो ये मैच के लिए अगर मैं बात करूँ कैप्टन वाइस कैप्टन पे, तो आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पे काफ़ी प्लेयर्स यहाँ पर नज़र आएंगे भाई। लेकिन आपको अगर बेस्ट टीम की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको अमित रघुवंशी को आप कैप्टन बनाइएगा भाई यहाँ पर, और वाइस कैप्टन पे रियान पराग, दोनों अपकमिंग स्टार्स है भाई, दोनों को मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन पे टीम पे ले लिया, अमित रघुवंशी और यहाँ पर रियान पराग। और ये जो टीम है इस टीम को मैं फिनिश करूँगा भाई इलेवेंथ जीएल टीम पे। तो इस टीम पे भी हम लोग यहाँ पर काफ़ी बढ़िया मेहनत की है भाई यहाँ पर। और अभी आपको मैं ट्वेल्थ जीएल टीम बना के दिखाने वाला हूँ भाई। यहाँ से जो टीम रहेगा भाई आपको काफ़ी कुछ सिखाएगा, यहाँ पे आपको स्ट्राइक रेट प्लेयर कौन है और उनको क्यों लेना चाहिए, ये सारा इन्फॉर्मेशन अभी यहाँ पर आप लोग को मिलने वाले हैं भाई। तो आपको मैं बताऊंगा बेस्ट पॉइंट प्लेयर्स कौन है, यहाँ पर आपको उनको टीम पे क्यों लेना चाहिए, ये सारा इन्फॉर्मेशन आपको मैं बताऊंगा। तो यहाँ पर आपको बेस्ट पॉइंट्स प्लेयर आपको कौन कौन सा है, यहाँ पर dream11 पे सबसे ज़्यादा पॉइंट्स लेने वाले प्लेयर कौन है। तो पहला जो प्लेयर यहाँ पर आपको नजर आएंगे भाई सुनील नारायण, 403 पॉइंट इनकी, 413 पॉइंट है भाई, तो इनको ये हाईएस्ट पॉइंट्स है। और उसके बाद आपको नजर आएंगे भाई संजू सैमसन है यहाँ पर, इनको आप टीम पे रखिएगा। और उसके बाद जॉस बटलर भी नज़र आ रहे हैं और फिलिप सॉल्ट, ये चारों प्लेयर है भाई यहाँ पर। उसके बाद ऑलराउंडर्स पे आपको यहाँ पर रियान पराग है, इनको आप टीम पे रखिएगा। और वरुण अरोरा आपको फास्ट बॉलर है भाई यहाँ पर, ये प्लेयर पे काफ़ी कम लोग जा रहे हैं, इनको मैं टीम पे ले रहा हूँ। कुलदीप सेन को भी मैं टीम पे ले रहा हूँ भाई। और यहाँ पर आपको ये दो प्लेयर के साथ साथ और कौन सा प्लेयर है यहाँ पर आप उनको टीम पे क्यों लेना चाहिए, तो यहाँ पर आपको युजवेंद्र चाहल है भाई यहाँ पर, इनको मैंने टीम पे ले लिया क्योंकि यहाँ पर कंटिन्यू विकेट्स लेके दे रहे हैं। और उसके बाद केशव महाराज नए नए आए भाई यहाँ पर, काफ़ी कम मैचेस खेले लेकिन इनको मैं टीम पे ले लेता हूँ। बैटिंग सेक्शन पे अगर मैं बात करूँ तो श्रेयस अय्यर यहाँ पर मेरे टीम पे नज़र आएंगे भाई, तो यहाँ पर श्रेयस अय्यर को भी मैं टीम पे ले लेता हूँ। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको लेना चाहिए भाई एक और गेंदबाज आवेश खान को। तो ये जो टीम है भाई, इस टीम पे अगर मैं बात करूँ काफ़ी कुछ यहाँ पर अच्छे दिखाई दे रहे हैं भाई। यहाँ पर आपको कौन कौन सा प्लेयर को लेना चाहिए, कौन सा प्लेयर को नहीं लेना चाहिए, सब कुछ मैंने बता दिया। लेकिन आपको मैं बताना चाहूँगा कौन कौन सा प्लेयर। तो संजू सैमसन को आप कैप्टन बना लिया गया भाई यहाँ पर, वाइस कैप्टन पे आप सुनील नारायण को लीजिएगा। और ये जो टीम आप देख सकते हो, 3 विकेट कीपर, एक बल्लेबाज, 2 ऑलराउंडर। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको 2 ऑलराउंडर, 5 गेंदबाज है भाई यहाँ पर। तो ये जो टीम है, इस टीम को मैंने काफ़ी बढ़िया टीम पे कन्वर्ट किया भाई। कैप्टन वाइस कैप्टन पे संजू सैमसन, सुनील नारायण है। और ये जो टीम है, इस टीम को मैं प्रेफर करूँगा भाई यहाँ पर कितने ट्वेल्थ जी एल टीम पे। तो हमारे कितने भाई 12 जी एल टीम बन गया भाई यहाँ पर। और अभी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर अभी आपको मैं बताऊँगा ड्रीम टीम प्लेयर्स पे कौन कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेगा और वो प्लेयर्स को टीम पे लेते हो तो आपको क्या फ़ायदा रहने वाला है, ये सब कुछ मैं बताऊँगा। तो थर्टीन्थ जी एल टीम में आपको मैं स्वागत करता हूँ भाई यहाँ पर। तो पहला हमेशा की तरह मैं सुनील नारायण को यहाँ पर टीम पे लूँगा भाई। रियान पराग काफ़ी अच्छे खेल रहे हैं और यहाँ पर बैटिंग पे श्रेयस अय्यर, यशस्वी जायसवाल है, इनको मैं टीम पे ले रहा हूँ। गेंदबाजी में आपको नए प्लेयर्स को पिक करना है भाई यहाँ पर वरुण अरोरा, इनको मैं टीम पे ले रहा हूँ। आवेश खान को मैं टीम पे ऐड कर रहा हूँ भाई यहाँ पर। उसके बाद रसल है यहाँ पर, रसल द मसल, और यहाँ पर आपको संजू सैमसन। तो ये प्लेयर्स कितने अच्छे परफॉर्मेंस दे रहे हैं भाई यहाँ पर, तो इनको मैंने टीम पे रख लिया। उसके बाद यहाँ पर आपको फिनिशिंग टच चाहिए, फिनिशिंग रोल चाहिए भाई, तो यहाँ पर हेटमायर आपको काफ़ी बढ़िया पिक है, तो हेटमायर को आप टीम पे रखते हो तो आपको फ़ायदा ही मिलने वाले हैं भाई।
और उसके बाद नीतीश राणा आपको काफ़ी कुछ मैचेस से खेलते नजर नहीं आ रहे, लेकिन अभी यहाँ पर जो प्लेयर को मैं लेने जा रहा हूँ युजवेंद्र चहल मेरे टीम पे रहेंगे भाई, तो इनको मैंने टीम पे कंफर्म कर लिया। और उसके बाद मैं मिचेल स्टार्क को टीम पे ले रहा हूँ। तो आप देख सकते हो भाई ये जो टीम है एक अलग टीम है, लेकिन आपको मैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए इस मैच के लिए भी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको सुनील नारायण और रियान पराग, ये दोनों प्लेयर्स को मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन पे टीम पे ले लिया। और आपको यहाँ पर एक विकेट कीपर, तीन बल्लेबाज, तीन ऑलराउंडर, चार गेंदबाज है और कैप्टन वाइस कैप्टन पे भी आपको दो बेहतरीन प्लेयर्स नजर आए हैं भाई, सुनील नारायण और इसके साथ साथ यहाँ पर आपको नजर आ रहे हैं कौन सा प्लेयर है भाई, रियान पराग। तो ये दो प्लेयर्स को यहाँ पर मैंने टीम पे ले लिया कैप्टन वाइस कैप्टन पे। और ये जो टीम है इस टीम को मैं फिनिश कर रहा हूँ भाई यहाँ पर कितने थर्टीन्थ जीएल टीम पे। और अभी आपको मैं दिखाऊंगा भाई फोर्टीन्थ जीएल टीम, और फोर्टीन्थ जीएल टीम पे आपको कौन कौन सा प्लेयर अभी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं और उनको क्यों टीम पे लेना चाहिए भाई, ये भी जानना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो यहाँ पर आपको मैं जो पहला प्लेयर यहाँ पर पिक करके देने वाला हूँ भाई, विकेट कीपर्स रहेंगे संजू सैमसन, फिलिप सॉल्ट, इनको मैंने टीम पे लिया भाई, और बटलर को टीम पे रखिएगा। और उसके बाद श्रेयस अय्यर है भाई यहाँ पर, तो इनको मैं टीम पे रखा हूँ। और रिंकू सिंह यहाँ पर मेरे टीम पे रह सकते हैं भाई यहाँ पर, तो रिंकू सिंह की जगह आप टीम पे रखेंगे तो काफ़ी बढ़िया टीम जा सकता है आप लोग का। तो उसका बाद रियान पराग है भाई यहाँ पर, तो सुनील नारायण, रियान पराग ये दोनों मेरे टीम पे रहेंगे। और यशस्वी जायसवाल को आप यहाँ पर टीम पे रखिएगा। ये तीन बल्लेबाज मेरे टीम पे हैं। और यहाँ पर आपको लास्ट एंडिंग पे आपको अमित रघुवंशी नज़र आ रहे हैं, इनको मैं टीम पे ले रहा हूँ भाई यहाँ पर। और उसके बाद आपको और फिनिशिंग रोल चाहे तो हेटमायर को आप टीम पर ले सकते हो, तो इनको मैंने टीम पे लेके। और यहाँ पर आपको एक और पिक बचा हुआ है, तो यहाँ पर वो प्लेयर कौन है, तो यहाँ पर आपको मैं जो प्लेयर को पिक करने जा रहा हूँ भाई यहाँ पर, तो एकमात्र गेंदबाज रहेंगे, वो रहेंगे भाई ट्रेंट बोल्ट। तो ये जो टीम है भाई पूरी तरह बैटिंग टीम है, लेकिन यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए कौन सा प्लेयर सही रहने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको दो विकेट कीपर फिलिप सॉल्ट और संजू सैमसन है भाई, ये दोनों प्लेयर्स को मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन पे ले लिया। और ये जो टीम है इस टीम को मैं फिनिश कर रहा हूँ भाई फोर्टीन जीएल टीम पे। तो चौदह जीएल टीम हमारा बन गया भाई यहाँ पर। और अभी आपको मैं दिखाऊंगा फिफ्टींथ जीएल टीम पे, तो ये थोड़ा बॉलर टीम्स रहेंगे भाई यहाँ पर। तो पहला जो प्लेयर मैं पिक करने जा रहा हूँ भाई यहाँ पर काफ़ी कम लोग इन पे जा रहे हैं, वरुण अरोरा, इनको मैं टीम पे ले रहा हूँ। युजवेंद्र चाहल मेरे टीम पे रहेंगे, मिचेल स्टार्क को आप टीम पे रखिएगा। और उसके बाद नांद्री बर्गर के खेलते हैं तो काफ़ी बढ़िया बात है भाई, लेकिन आपको मैं सुनील नारायण को टीम पे लेने के लिए सलाह दूंगा भाई। और केशव महाराज यहाँ पर एक अच्छे ऑप्शन है भाई, यहाँ पर इनको आप टीम पे ले सकते हो। वरुण चक्रवर्ती एक अच्छे स्पिन बॉलिंग करके आपको दे सकते हैं भाई, तो इनको आप टीम पे रखेंगे तो आपको फ़ायदा ही मिलेगा। और ट्रेंट बोल्ट है और मसल द रसल यहाँ पर, इनको मैंने टीम पे ले लिया भाई यहाँ पर। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको एक और बॉलर हर्षित राणा, आप इनको टीम पे ले सकते हो भाई यहाँ पर हर्षित राणा को। और यहाँ पर आपको दो बल्लेबाज श्रेयस अय्यर, यशस्वी जायसवाल और एक विकेट कीपर संजू सैमसन। तो आप देख सकते हो भाई यहाँ पर ये जो टीम है काफ़ी बढ़िया टीम मेरा बन गया। लेकिन यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पे इस मैच के लिए युजवेंद्र चाहल को मैं कैप्टन बनाऊंगा भाई, और वाइस कैप्टन पे आपको रसल द मसल को टीम पे ले लीजिएगा।
तो एक विकेट कीपर, दो बल्लेबाज, दो ऑलराउंडर, छः गेंदबाज है। और कैप्टन वाइस कैप्टन पे भी आपको काफ़ी बढ़िया प्लेयर्स मिल रहे हैं भाई, रसल और यहाँ पर आपको इसके साथ साथ यहाँ पर युजवेंद्र चहल। और ये जो टीम है इस टीम को मैं फिनिश कर रहा हूँ भाई कितने फिफ्टींथ जी एल टीम पे। और अभी आपको मैं दिखाऊंगा भाई सिक्सटीन सेवनटीन जी एल team. और यहाँ पर आपको सिक्सटीन सेवनटीन जी एल team पे आपको कौन कौन सा प्लेयर सही रह रहे हैं और उनको क्यों टीम पे लेना चाहिए भाई, ये सब कुछ आपको जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। और यहाँ पर आपको टीम बनाते समय कोई भी दिक्कत हो रहे हैं तो मुझे बताना भाई यहाँ पर, क्योंकि एक बेहतरीन टीम आपको मैच जितवा सकता है भाई यहाँ पर। तो पहला जो प्लेयर मैं पिक करने जा रहा हूँ यशस्वी जायसवाल मेरे टीम पर रहेंगे भाई। फिलिप सॉल्ट को मैं टीम पे ले रहा हूँ, उनको आप टीम पे रखिएगा। और उसका बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर लास्ट पे चल जाना भाई, तनुष कोटियान को टीम पे रखिएगा। और उसका बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको रियान पराग ऑलराउंडर्स के लिस्ट में रहेंगे भाई। अब ऑलराउंडर्स पे रियान पराग तो कितना इंपॉर्टेंट है आप सभी को पता है भाई यहाँ पर। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ रियान पराग को टीम पे लेने के बाद, और यहाँ पर आपको ध्रुव जुरेल, ध्रुव जुरेल यहाँ पर काफ़ी रिस्की टीम तो बन रहा है, लेकिन ध्रुव जुरेल को आप टीम पे रखिएगा। उसके बाद अगर मैं बात करूँ वेंकटेश अय्यर आपको एक फिनिशिंग टच दे सकते हैं भाई। और उसका बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको तो यहाँ पर आपको रोमन पॉवेल है भाई। यहाँ पर आपको रोमन पॉवेल क्या नाश कर सकते हैं, क्या बिगाड़ सकते हैं दूसरा टीम का, आप सभी को बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर आपको रिंकू सिंह भी आपको टीम पे रहेगा तो अच्छा ही बात रहे भाई यहाँ पर, तो इनको आप टीम पे रखिएगा। तो यहाँ पर रिंकू सिंह को मैंने टीम पे ले लिया भाई यहाँ पर। उसके बाद केशव महाराज मेरे टीम पे रहेंगे भाई यहाँ पर, तो केशव महाराज यहाँ पर आपको एक काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है, इनको आप टीम पे रखिएगा। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो ट्रेंट बोल्ट है भाई यहाँ पर, तो इनको तो टीम पे मैं निकाल नहीं सकता हूँ। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ मिचेल स्टार्क, तो ये जो टीम है भाई एक अलग लेवल का टीम है। लेकिन यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर जायसवाल साहब मेरे कैप्टन रहेंगे। और वाइस कैप्टन पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको टीम पे लेना चाहिए भाई फिलिप सॉल्ट को। तो ये जो टीम है भाई ये टीम काफ़ी डिफरेंट है, एक विकेट कीपर, पांच बल्लेबाज, एक ऑलराउंडर, चार गेंदबाज है। और कैप्टन वाइस कैप्टन पे भी आपको काफ़ी बढ़िया प्लेयर्स यहाँ पर टीम पे मेरा मिल गया भाई। और ये जो टीम है आपको मैं इस टीम को सिक्सटीन जी एल टीम पे यूज करने के लिए सलाह देने वाला हूँ। तो सोलह जी एल टीम हमारा बन गया भाई यहाँ पर। और अभी आपको मैं बताऊँगा <clears throat> कौन कौन सा प्लेयर सेवनटीन जी एल टीम पे यूज करना चाहिए। तो सेवनटीन जी एल टीम पे अगर मैं बात करूँ, पहला प्लेयर संजू सैमसन और फिलिप सॉल्ट है भाई यहाँ पर, इनको आप टीम पे रखिएगा। और रियान पराग आपको ऑलराउंडर पे मिलेंगे, उनको मैं टीम पे ले रहा हूँ। और मिचेल स्टार्क मेरे टीम पे रहेंगे भाई, इनको टीम पे लेने के बाद यहाँ पर आपको लेना चाहिए कौन सा प्लेयर है भाई, वरुण अरोरा को आप टीम पे अवॉइड कीजिएगा भाई यहाँ पर। तो नांद्रे बर्गर अगर खेलते हैं तो इनको मैं टीम पे ले लेता हूँ। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको नज़र आएंगे भाई युजवेंद्र चहल, इनको आप टीम पे रखिएगा। और उसके बाद आपको श्रेयस अय्यर नज़र आते हैं यहाँ पर बैटिंग डिपार्टमेंट में, तो इनको मैंने टीम पे ले लिया। और आवेश खान यहाँ पर आपको टीम पे नज़र आएंगे भाई, डेथ पे भी अच्छे बॉलिंग कर लेते हैं। और अमित रघुवंशी है भाई यहाँ पर लास्ट में, आपको इनको टीम पे रखिएगा। अमित रघुवंशी के बाद भाई यहाँ पर आपको यशस्वी जायसवाल को आप यहाँ पर कौन सा कोई भी हाल में मत छोड़िएगा, इनको मैंने टीम पे ले लिया। और सिमरन हिटमायर को मैं टीम पे ले रहा हूँ भाई। तो यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पे कौन कौन सा प्लेयर सही रहने वाला है और उनको क्यों टीम पे लेना चाहिए भाई, ये जानकारी आपकी आपको मैं बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर आपको नारायण यहाँ पर मेरे कैप्टन रहेंगे भाई, यहाँ पर सॉरी रियान पराग, नारायण को मैंने टीम पे नहीं लिया तो रियान पराग को मैं कैप्टन बनाऊंगा भाई। और वाइस कैप्टन डिपार्टमेंट में अगर मैं बात करूँ तो जायसवाल साहब को आप टीम पे ले लीजिएगा। दो विकेट कीपर, चार बल्लेबाज, एक ऑलराउंडर, चार गेंदबाज है। और यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पे अगर मैं बात करूँ तो कैप्टन वाइस कैप्टन पे यशस्वी जायसवाल और अमित रघुवंशी मेरे टीम पे रहेंगे। और ये जो टीम है भाई, इस टीम को मैं फिनिश करूँगा सेवनटीन्थ जी एल टीम पे। तो सत्रह जी एल टीम हमारा बन गया भाई यहाँ पर। और अभी आपको मैं एटीन्थ और नाइनटीन जी एल टीम आप बनाइएगा भाई यहाँ पर एटीन्थ और नाइनटीन जी एल टीम पे आपको कौन कौन सा प्लेयर सही रहेगा और उनको क्यों टीम पे लेना चाहिए भाई, ये सब कुछ आपको मैं बताने वाला हूँ। और एटीन्थ जी एल टीम पे अगर मैं बात करूँ तो पहला जो प्लेयर मैं पिक करने जा रहा हूँ भाई यहाँ पर, तो फिलिप सॉल्ट मेरे टीम पे ज़रूर रहेगा और रियान पराग को भी मैं टीम पे ले रहा हूँ भाई। मिचेल स्टार्क को आप कोई भी हाल पे मत छोड़िएगा, इनको आप टीम पे रखिएगा। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको नज़र आएंगे भाई लास्ट मोमेंट पे कुलदीप सेन है भाई यहाँ पर, तो इनको आप टीम पे रखिएगा, काफ़ी बढ़िया बॉलर है, इनको मैंने टीम पे ले लिया भाई। और उसके बाद आपको एक और बॉलर है भाई यहाँ पर वरुण अरोरा, इनको आप टीम पे रखिएगा, इनको मैंने टीम पे ले लिया भाई। और उसके बाद आपको युजवेंद्र चाहल भी एक मैजिकल बॉलर है, इनको आप टीम पे रखेंगे तो क्या फ़ायदा मिल सकता है आप सभी को पता है। अय्यर साहब को मैं टीम पे ले रहा हूँ, इनको मैंने टीम पे लेने के बाद और दूसरा जो प्लेयर है भाई यहाँ पर आवेश खान को आप यहाँ पर टीम पे रखिएगा गेंदबाजी के रूप में, डेथ भी बॉलिंग भी कर सकते हैं। तो आवेश खान को मैं टीम पे लेने के बाद भाई यहाँ पर आपको कौन सा प्लेयर और इम्पोर्टेंट है, तो यहाँ पर आपको जायसवाल साहब यहाँ पर नज़र आ सकते हैं भाई, तो जायसवाल को आप यहाँ पर टीम पे रखिएगा। जायसवाल को मैं टीम पे लेने के बाद भाई यहाँ पर आपको कौन सा प्लेयर है भाई उनको आप टीम पे लेना चाहिए, तो रसल the muscle को मैं टीम पे ले रहा हूँ और नारायण को मैं टीम पे ले रहा हूँ भाई। तो एक तरफ से देखा जाए तो ये क्लियरली बॉलर टीम है भाई। तो यहाँ पर आपको सुनील नारायण और इसके साथ साथ यहाँ पर आपको युजवेंद्र चहल यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन पे हंड्रेड परसेंट फिट बन रहे हैं। एक विकेट कीपर, दो बल्लेबाज, तीन ऑलराउंडर, पांच गेंदबाज है। और यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको नज़र आ रहे हैं भाई सुनील नारायण और यहाँ पर आपको युजवेंद्र चहल। और ये जो टीम है भाई, इस टीम को मैं फिनिश कर लेता हूँ एटीन्थ जी एल टीम पे। तो अठारह जी एल टीम तो मेरा बन गया भाई यहाँ पर। और अभी आपको मैं दिखाऊंगा नाइनटीन्थ जी एल टीम। और नाइनटीन जी एल टीम पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको कौन कौन सा प्लेयर को लेना चाहिए। तो नाइनटीन जी एल टीम पे अगर मैं बात करूँ तो पहला जो प्लेयर मैं पिक करने जा रहा हूँ भाई श्रेयस अय्यर यहाँ पर मेरी टीम पर रहेंगे और यशस्वी जायसवाल को मैं टीम पे ले रहा हूँ भाई। ये दो बल्लेबाज मेरी टीम पे रहेंगे। और उसके बाद मैं जो प्लेयर को पिक करने जा रहा हूँ कुलदीप सेन, यहाँ पर ये प्लेयर को मैं टीम पे रखूँगा भाई ज़रूर, कोई भी हाल हो मैं इनको मैं टीम पे ज़रूर रखूँगा। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर हेटमायर यहाँ पर मेरे टीम पे रहेंगे, इनको मैंने टीम पे ले लिया भाई हेटमायर को। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ युजवेंद्र चहल को आप टीम पे अवॉइड कीजिएगा, लेकिन आपको यहाँ पर स्टार्क और इसके साथ साथ युजवे मिचेल स्टार्क और केशव महाराज है भाई यहाँ पर, तो केशव महाराज को मैं टीम पे ले रहा हूँ। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको कौन सा प्लेयर है, फिलिप सॉल्ट को आप टीम पे रखिएगा, यहाँ पर आपको ये प्लेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है भाई यहाँ पर। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ और कौन सा प्लेयर है उनको टीम पे लेने से क्या फ़ायदा रहता है आपको मैं बताऊँगा। अमित रघुवंशी है भाई और तनुष कोटियान, ये प्लेयर आपको काफ़ी आगे चल के रिकॉर्ड्स तोड़ सकता है भाई, ये प्लेयर के पास वो टैलेंट है। ट्रेंट बोल्ट और यहाँ पर आप देख सकते हो एक ऑलराउंडर आप यहाँ पर सुनील नारायण को ही कंफर्म कीजिएगा। तो यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पे जायसवाल यहाँ पर मेरे कैप्टन रहेंगे भाई। और वाइस कैप्टन पे अगर मैं बात करूँ इस मैच के लिए तो यहाँ पर वाइस कैप्टन पे आपको ट्रेंट बोल्ट को ले लीजिएगा। और ये जो टीम है आपको एक विकेट कीपर, चार बल्लेबाज, एक ऑलराउंडर, पाँच गेंदबाज है। और कैप्टन वाइस कैप्टन पे अगर मैं बात करूँ भाई ये मैच के लिए तो आपको ट्रेंट बोल्ट है भाई और यशस्वी जायसवाल को मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन पे लेके, और यहाँ पर टीम भी देखिएगा एक विकेट कीपर, चार बल्लेबाज, एक ऑलराउंडर, पाँच गेंदबाज। और ये जो टीम है इस टीम को मैंने फिनिश कर लिया नाइनटीन जी एल टीम पे। और अभी आपको मैं last and final GL team बना के दिखाऊंगा भाई। Last and final GL team पे आपको संजू सैमसन और फिलिप सॉल्ट है, अय्यर, जायसवाल। और उसके बाद अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको अमित रघुवंशी, रसल नारायण और रियान पराग है भाई यहाँ पर। गेंदबाजी में आपको युजवेंद्र चहल है भाई और ट्रेंट बोल्ट और इसके साथ साथ मिचेल स्टार्क, ये तीनों बॉलर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इस मैच के लिए मैं अय्यर को कैप्टन बनाना चाहूँगा भाई और कैप्टन पे मैं संजू सैमसन। तो यहाँ पर मैंने दोनों कैप्टन्स को मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन बना लिया, क्योंकि अगर मैं अय्यर को कैप्टन बनाने वाला था पहले अय्यर सेकंड पोजीशन पे और पहला पोजीशन को थोड़ा रेस्पेक्ट दे दिया। तो दो विकेट कीपर है भाई यहाँ पर, आप देख सकते हो क्लियरली आपको नज़र भी आ रहे हैं भाई। यहाँ पर आपको दो wicket keeper Sanju Samson, Philip Salt, तीन बल्लेबाज अय्यर, जायसवाल, अमित रघुवंशी, तीन ऑलराउंडर्स रसल नारायण पराग और तीन गेंदबाज Trent Boult, Yuzvendra Chahal, Mitchell Starc है। तो ये दो प्लेयर्स को मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन पे लेके ये टीम को मैं फिनिश करूँगा भाई। कितने जीएल टीम पे? बीसवां जीएल टीम पे। तो कैसे हमने यहाँ पर देखते देखते भाई आप लोग को मैंने पूरे बीस जीएल टीम दिखा दिया भाई यहाँ पर, क्योंकि ये मैटर करता है भाई यहाँ पर। बीस जीएल टीम बनाना कोई आसान बात नहीं है, लेकिन ये बीस जीएल टीम तो मैंने बना के दिखा दिया। उसके बाद आपको मैं टेलीग्राम चैनल पे जुड़ोगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा, फाइनल टीम तो प्रोवाइड करता हूँ भाई, और कौन सा टीम पे आप बेट लगाओगे तो एक अच्छा अमाउंट जीत सकते हो भाई, वो भी आपको मैं टेलीग्राम पे प्रेडिक्शन देता हूँ। तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक, कॉमेंट और सब्सक्राइब करके जरूर जाना। Thank you, जय हिंद।